हेलो स्टूडेंट्स, तो स्वागत है आप सभी का आपके स्टूडेंट चैनल पे। इसका नाम है Ankit Singh यार। तो MHTCET 2024 के स्टूडेंट हो तो यार MHTCET की जो है एग्जाम जो है अब इस साल आप इसकी प्रिपरेशन कर रहे होगे, तो प्रिपरेशन कर रहे होगे तो ये बात तो जानते हो ना। अब यार जो जेई की प्रिपरेशन करता है ना, वो अपने दिमाग में ये लेके चलता है कि मैं जाऊंगा आईआईटी में, या तो मैं जाऊंगा एनआईटी में, या तो मैं जाऊंगा ट्रिपल आईटीज में, या फिर जीएफटीआईज में। मतलब कुछ तो कुछ दिमाग में रहता है, ठीक है। पहले तो मतलब 11 तक तो आईआईटी ही दिमाग में रहता है, पर 12 में आते आते बच्चे थोड़ा संभल जाते हैं, फिर बोलते हैं एनआईटी भी बुरी नहीं होती है। तो उस हिसाब से MHTCET का भी कुछ उसी तरीके का होता है। MHTCET में कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जो बच्चे जब प्रिपरेशन शुरू करते हैं तो बोलते हैं कि मैं तो जाऊंगा तो सिर्फ और सिर्फ COEP में, कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग पुणे में, या मैं जाऊंगा VJTI में, या मैं जाऊंगा ICT में, या मैं जाऊंगा SPIT में, या मैं जाऊंगा फिर यार थडोमल में। ऐसे ऐसे बड़े बड़े कॉलेजेस हैं। तो मैं यार कुछ टॉप 5 के कॉलेजेस लेके आया हूँ आप लोग के सामने। कट ऑफ भी रखेंगे, कट ऑफ इसलिए रखेंगे क्योंकि बच्चों को पता तो चले आखिर इनमें है क्या ऐसा जो इनके कट, जो इनके इतने ज़्यादा वैल्यू है। तो चलिए धीरे धीरे हम आपको बताते हैं और उसके बाद हम आपको आगे वीडियो में लेके चलते हैं। तो चलिए हमारा नेक्स्ट है college of engineering Pune COEP। तो यार COEP एक बहुत ही अच्छा कॉलेज, एक बहुत ही पुराना कॉलेज, जिसका आप अगर एलुमनाई इतना पुराना है, जिसका आप अगर कैंपस देखोगे तो ऐसा आपको लगेगा कि ब्रिटिश, ब्रिटिश के ज़माने का कॉलेज है। बहुत ही प्यारा है, मतलब एक आपको फील मिलेगी कॉलेज में कि ऐसे कॉलेज भी हो सकते हैं, ठीक है। इस कॉलेज को चाहेंगे तो बहुत अच्छा किया जाता है और वो वैसे भी काफ़ी अच्छा है, placement wise, campus wise, faculties, जो भी बोलो हर चीज़ में टॉप में है, ठीक है। अगर कॉलेज की कट ऑफ के बारे में बात करोगे तो सीएससी का कट ऑफ ओपन वालों के लिए 99.84 परसेंटाइल जाता है, यानी कि 99.84। आप सोच रहे हो ये थर्ड राउंड का कट ऑफ है, ठीक है। थर्ड राउंड में भी सिर्फ इतना ही गिरता है। ENTC electronics and telecommunication का 99.70, रोबोटिक्स का 99.66, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का 99.40, इंस्ट्रूमेंटेशन का 99.18, मैकेनिकल का 99.15, सिविल का 98.89। क्योंकि सिविल की डिमांड पहले के मुकाबले थोड़ी सी कम होते जा रही है, जिससे उसके कट ऑफ में गिराव देखने मिलता रहता है। मैन्युफैक्चरिंग इंजीनियरिंग का 98.76, मेटलर्जी का 97.48। कुछ इंपॉर्टेंट बातें, instrumentation engineering, manufacturing engineering, metallurgy engineering, क्या हमें ये सर ये सब करना चाहिए? तो मैं ये हमेशा एक बात दिमाग में लेके चलता हूँ, अगर कॉलेज अच्छा है तो हम ब्रांच को जो है ना कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं ब्रांच में। पर अगर कॉलेज हमारा नॉर्मल है, एवरेज है, तो हमको ब्रांच कॉम्प्रोमाइज नहीं करना चाहिए, क्योंकि सीओईपी एक टॉप का कॉलेज है, तो अगर उसमें मुझे इंस्ट्रूमेंटेशन मिले, मैन्युफैक्चरिंग मिले या मेटलर्जी मिले, मैं ले लूंगा, क्योंकि भाई क्योंकि ईएनटीसी मिल नहीं रहा है, पर कम से कम मेटलर्जी मिल रहा है और इतना अच्छा कॉलेज है, इतने अच्छे मतलब कॉलेज में पढ़ने का मौका मिलेगा तो जरूर मुझे प्रेफर करना चाहिए, ठीक है। तो मेरी बात समझ लेना ये बात। चलिए इसी के साथ नेक्स्ट कॉलेज पे आते हैं जो कि है वीजीटीआई माटुंगा मुंबई। तो ये बहुत ही प्यारा कॉलेज वीर माता जीजाबाई टेक्नोलॉजिकल इंस्टीट्यूट जो कि माटुंगा मुंबई में माटुंगा में स्थित है। और इस कॉलेज के बारे में अगर कुछ अच्छी बातें बताऊं तो भाई मतलब यार देखो, अगर बच्चे सीओईपी को छोड़ते हैं ना, तो सीओईपी को छोड़ने का एक ही कारण होता है क्योंकि वो पुणे में है। बच्चों को मुंबई में मजा इसलिए आता है क्योंकि भाई मुंबई का इतना ज्यादा नाम है, इतना ज्यादा लोगों को लोगों को लगता है कि हम मुंबई में रहेंगे वही बहुत बड़ी बात है। तो इस चलते जो है वीजेटीआई को बच्चे चुनते हैं माटुंगा में, मुंबई में, और सीओईपी के ऊपर, ठीक है। पर ये कॉलेज भी उतना ही अच्छा है जितना सीओईपी है। चाहे मैंने उसमें भी कहा था प्लेसमेंट वगैरह बहुत प्यारा है भाई। प्लेसमेंट के लिए हम एक अलग से वीडियो लेके आएंगे जिसमें सिर्फ प्लेसमेंट बताएंगे कि क्या है, कितना है, हाईएस्ट, एवरेज, क्या बोलते हैं, जो भी है सब बताएंगे, ठीक है। तो चलो इसका भी कॉलेज का कट ऑफ वगैरह देख लेते हैं। तो भाई देखो ये ऐसे कॉलेजेस हैं तो आपको यहाँ पे 99 देखने मिलेगा ही। क्यों पता है? क्योंकि भाई ये टॉप के कॉलेज है। तो अभी मैं एवरेज भी लेके आऊंगा जिसमें फिर 80, 70 ऐसे देखने मिलेंगे, पर अभी आपको 99 बहुत ज्यादा देखने मिलेगा। तो CSC computer science engineering 99.89, तो भाई इसका देखो, इसका थर्ड राउंड में 99.84 तक चला गया था, पर भाई मुंबई मुंबई इसलिए अपना हमेशा दबदबा बनाए रखता है। 99.89 परसेंटाइल, IT 99.84 information technology, फिर ENTC electronics and telecommunication 99.59। ENTC ने भाई बहुत ही ज्यादा डिमांड अपनी बनाए रखी है। और जो है मैं आपको ये भी बता दूं कि कुछ सालों में ईएनटीसी एकदम टक्कर दिए हुआ है। पर ये कहूंगा बच्चे बोलते हैं ईएनटीसी करनी चाहिए, भाई डेफिनेटली। अब मैं जो ब्रांच जो आपको ऑर्डर दिया है ना, सबसे पहले सीएसआईटी देखो, फिर एआईडीएस वगैरह आपको अगर मिल रहा है अच्छे कॉलेज में, क्योंकि सब में तो होती नहीं पहली बात, और फिर अगर ईएनटीसी वगैरह मिल रहा है तो ठीक है, मैकेनिकल, उसके बाद फिर आप यार जो भी ब्रांच देखो, ठीक है। फिर ENTC 99.59 percentile, electrical 99.11, ठीक है, मैकेनिकल 99.40 04 सॉरी 04, सिविल 98.93, ठीक है। सिविल देखो यार, सिविल में मतलब इतना गिराव अगर देखने मिल रहा है तो अच्छी बात है, और सिविल करने वाले बच्चे बहुत होते हैं, बहुत होगा पहले से ड्रीम ही होता है कि मैं तो करूंगा तो सिविल ही करूंगा, तो भाई सिविल एक अच्छा ब्रांच है। टेक्सटाइल 95.50, तो भाई चाहे प्रोडक्शन हो चाहे टेक्सटाइल हो, अच्छा कॉलेज हो, तो मैं यही कहूंगा कि आपको जरूर ले लेना चाहिए, ठीक है।
नेक्स्ट आता है हमारा प्यारा college ICT Mumbai, institute of chemical technology Mumbai. अगर किसी बच्चे को केमिकल ENGENEERING में बहुत ही ज्यादा इंटरेस्ट है तो उसे इस कॉलेज को जरूर देखना चाहिए। मैं ये नहीं कहूंगा कि बाकी कॉलेज में केमिकल ENGENEERING अच्छी नहीं होती, पर भाई जिस कॉलेज का नाम ही इंस्टीट्यूट ऑफ केमिकल टेक्नोलॉजी है और वो इतना माना जाना कॉलेज है, मुंबई में स्थित है, तो यार उसमें से अगर आपको केमिकल ENGENEERING करने मिल रहा है और अगर आप उतना कट ऑफ क्लियर कर रहे हो तो जरूर यहाँ से करो। तो कॉलेज का कट ऑफ देखते हैं, तो सबसे पहले यहाँ पर केमिकल ENGENEERING का ही कट ऑफ बताएंगे 99.32। फिर, फिर उसी टाइप के ब्रांचेस हैं, डाई स्टफ 96.27, बहुत ही कम, अच्छा कॉलेज तो ब्रांच मैटर नहीं करेगा, ले लो। पॉलीमर 96.02, टेक्सटाइल 94.16, तो 94.16 परसेंटाइल तक जा रहा है। अगर इतने टॉप के कॉलेज में अगर आपको 94 परसेंटाइल तक भी कोई ब्रांच मिल रही है तो मैं कहूंगा अगर आपके पास कोई और ऑप्शन अच्छा नहीं है तो definitely ICT Mumbai is your one of the good option, ठीक है। नेक्स्ट हमारा और एक अच्छा कॉलेज हम लेके आए हैं जो कि है S P I T Mumbai, Sardar Patel institute of technology, ठीक है। ये भी एक बहुत ही प्यारा कॉलेज है। इसके कॉलेज के बारे में यार देखो, ये सब जो कॉलेज मुंबई में है ना उनकी वैल्यू बहुत ज्यादा है, बच्चे प्रेफर करते हैं किसी और जगह से। नागपुर, नासिक, औरंगाबाद, यहाँ जाने से अच्छा बच्चे सोचते हैं कि अगर मैं मुंबई में रहूंगा तो ज्यादा बढ़िया रहेगा। बच्चे मुंबई और पुणे के अलावा मुझे नहीं लगता कोई ज्यादा इधर उधर देखना चाहता है, और रहती है प्रॉब्लम, अ, क्या बोलते हैं दूर रहने का, तो उससे बच्चों को दिक्कत होता है कि, अ, अलग से हॉस्टल लेके नहीं रहना है, घर से जाना है, तो बच्चे फिर छोड़ देते हैं, ठीक है। तो चलिए कॉलेज कट ऑफ की बात करेंगे तो यहाँ पर मैकेनिकल 98.94 परसेंटाइल मैकेनिकल के लिए है, ये परसेंटाइल है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल 98.07 और वहीं सिविल 95.56। तो मैकेनिकल 98 परसेंटाइल तक, 99 परसेंटाइल के आसपास जो आपको मिल जाती है, इलेक्ट्रिकल 98 तक और सिविल जो है 95.50 तक। तो एक अच्छा कॉलेज है, अगर आपको मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, सिविल में रुचि है तो आप इस कॉलेज में जरूर ट्राई कर सकते हो। और एक अच्छा कॉलेज, बहुत ही प्लेसमेंट वाइज कैंपस ये काफी इसका अच्छा है, बड़ा है और बहुत ज्यादा आपको यार यहाँ पे स्पोर्ट्स वगैरह भी देखने मिलेंगे, तो एक अच्छा कॉलेज है, ठीक है। तो चलिए लास्ट एंड फाइनल और भी कॉलेज है भाई, M H T C T Maharashtra के अंदर ना भाई कॉलेजेस की कमी बिल्कुल नहीं है। मेरे को इतने कॉलेजेस है ना, अगर मैं आपको बताऊं ना, कोई बच्चा बोलता है कि मुझे एडमिशन नहीं मिल पाया सीटी के थ्रू, तो मैं उसको कहूंगा भाई तू क्यों झूठ बोल रहा है, क्योंकि यार सीटी में ना महाराष्ट्र के अंदर कुल मिला के मुंबई, पुणे, नागपुर, नासिक, औरंगाबाद में ना इतने कॉलेजेस है ना, हर बच्चे को कॉलेज मिल ही जाता है, कम से कम परसेंटाइल पे भी सीएससी मिल जाता है। अगला है वीआईटी पुणे। तो यार VIT Pune, Vishwakarma institute of technology Pune की, ये भी एक बहुत अच्छा कॉलेज है पुणे का। तो एक सीओईपी पुणे, एक वीआईटी पुणे, बहुत ही प्यारे और भी है कॉलेजेस, कॉलेजेस पुणे के अंदर और भी बहुत अच्छे अच्छे हैं, पर कुछ अच्छे कॉलेज का नाम अभी लेके आया हूं आपके सामने। तो इस कॉलेज के कट ऑफ के बारे में तो सीएससी देख रहे हो 99.16, पर देखो सीओईपी वीजेटीआई जहां पर 99.80 जा रहा था, वहां पर सीएससी 99.16 में मिल रहा है। आईटी 98.93 पे, AI and machine learning 98.80 काफी ज्यादा डिमांड में है AI machine learning data science, तो यार आप जरूर ट्राई करें, ठीक है। AI and DS, AI and data science 98.58, ENTC electronics and telecommunication 97.88, mechanical 96.27, instrumentation 94.16, chemical engineering 93.93। तो यही देखो यहाँ पर से आप केमिकल ENGENEERING कर रहे हो तो 93 परसेंटाइल पे भी आपको मिल जा रहा है, पर वहीं आप आईसीटी में देख रहे थे 99 तक था, तो उस कॉलेज की वैल्यू है इसलिए वो कुछ ज्यादा ही केमिकल ENGENEERING पे ध्यान दिया हुआ है, ठीक है। तो ये कुल मिला के हमारे कॉलेजेस थे आज जो कि मैंने आपके सामने रखे, जो हो सकता था बेस्ट कॉलेज, चाहे सीओईपी, चाहे आईसीटी, चाहे वीजेटीआई, हर कॉलेज अच्छा रखा था। आप टेंशन ना ले, आपको और भी अच्छी अच्छी वीडियोस आती रहेगी। तो आपको क्या करना है, बस एक लाइक, सब्सक्राइब और चैनल को फटाफट बढ़ाते रहना है। वीडियो एंड करते हैं, थैंक यू।